Hello friends, welcome back to my channel. मैं dr.priyankayadav और आज हम बात करने वाले हैं urine infection के बारे में, यानी कि पेशाब में होने वाले इन्फेक्शन, पेशाब में होने वाली जलन के बारे में, uti जिसको बोलते हैं जनरली। और इसके सिम्टम क्या रहेंगे? बार बार पेशाब के लिए जाना पड़े आपको, पेशाब के लिए जाएंगे तो आपको अच्छी तरह से यूरिन नहीं आएगा, चाहते ही बहुत ज़्यादा जलन होगी, दर्द होगा, फिर दो तीन बूंद ही यूरिन आएगा, खुल के आपको पेशाब नहीं आएगा, थोड़ी थोड़ी देर में आपको अर्ज आएगी, यानी कि जाना है मुझे अभी तुरंत ही यूरिन के लिए जाना पड़ेगा, ऐसा मन होगा आपका, लेकिन वहाँ पे जाते सिर्फ जलन होगी, दो तीन बूंद हो जाएगी यूरिन, बाद में सिर्फ वहाँ पे जलन। और उसके साथ आपको फीवर भी आ जाता है, बुखार भी आ जाता है, और दूसरे सिम्टम भी रहते हैं, जैसे साथ में वजाइनल इन्फेक्शन भी हो सकता है, खुजली, वहाँ पे दाने निकल आए, ग्रीनिश येलोइश या फटे दही जैसा डिस्चार्ज आए। और दूसरा, यदि आपको urine infection हो रहा है अभी, तो जो बार-बार यूरिन के लिए जा रहे हैं और ये इन्फेक्शन कभी-कभी आपने कुछ वहाँ पे एंटीबायोटिक ली, एक दो एंटीबायोटिक ले ली, ठीक हो गया, फिर आप वो एंटीबायोटिक का कोर्स भी ख़त्म नहीं करते हैं, आठ दस दिन बाद फिर से हो जाता है। और यदि ज़्यादा मात्रा में आपको यूरिन में इन्फेक्शन रहेगा तो कभी-कभी रेड कलर का यूरिन आएगा, यानी कि पेशाब में खून तक आ जाता है। तो देखो, यहाँ पर यदि आप एंटीबायोटिक बार-बार लेना नहीं चाहते तो उसके लिए दो चीज़ें आप, आपको हम बताएं वो कर देंगे आप, तो आपका जो रिकरेंट uti है, स्पेशली समर चालू हो गया, बार-बार होने वाला यूरिन में जो इन्फेक्शन है उसको आप घर बैठे बिना कोई एंटीबायोटिक, बिना कोई दवाई के ठीक कर सकते हैं। और यदि आप उन्हें हमारे कभी पुराने व्यूअर से कभी आपने हमारे चैनल में आगे भी देखा होगा तो पहले भी हम बता चुके हैं। लेकिन आपको क्या करना है सिंपल, यदि आपको यूरिन में जलन हो रही है, खुल के पेशाब नहीं आ रहा है, बार-बार यूरिन के लिए जाने पड़, पड़ रहा है या बार-बार इच्छा हो रही है लेकिन यूरिन खुल के नहीं आ रहा है, यदि इस तरह से सिम्टम आता है तो आपको छाछ सोडा लेनी है। छाछ सोडा यानी कि बटर मिल्क के अंदर सोडा मिक्स करके पीना है। अब किस तरह से, एक गिलास आप लीजिए, उसके अंदर आधा गिलास आप बटर मिल्क लेंगे, छाछ, घर पे बनी हुई छाछ लेनी है कोई भी, यदि ना हो तो आप दही भी ले सकते हो, उसके अंदर थोड़ा पानी डाल के उसको वहाँ पे छाछ बना लो। तो आधा गिलास आप छाछ लीजिए, उसके अंदर आधा गिलास आपको सोडा डालनी है। अब कौन सी soda, plain cold drink, Kinley है, स्प्राइट है, कोई भी आपके आसपास में जो सोडा मिल जाती है, कोल्ड ड्रिंक मिल जाता है, वो यूज़ करना है। थम्स अप वगैरह नहीं चलेगा क्योंकि उसका टेस्ट अच्छा नहीं है। हाँ, यदि आप वो भी कुछ ना मिले तो वो भी एंड में ले सकते हैं। लेकिन इस तरह से आधा गिलास आपको छाछ लेना है, उसमें मिक्स करना है सोडा और उसको अच्छे से मिक्स करके आप पी जाइए। सुबह में एक बार पिए, शाम को एक बार पिए, और ज़्यादा मात्रा में हो तो दिन में तीन बार भी पी सकते हैं, इससे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। और यदि आप ये छाछ सोडा भी लेते हैं, थोड़ा फ़ायदा हुआ, फोर्टी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट फ़ायदा हुआ, लेकिन अभी भी वहाँ पे जलन वगैरह परसिस्ट है, कंटिन्यू है, तो आप साथ में होम्योपैथिक मेडिसिन ले सकते हैं। कैंथारिस करके होम्योपैथिक मेडिसिन आती है, कैंथारिस टू हंड्रेड, दिन में आप तीन बार लीजिए, सुबह, दोपहर, रात में दो बूंद टंग पे डायरेक्ट ले लेना है, कैंथारिस 200। तो यदि छाछ सोडा से ठीक ना हो तो कैंथारिस एक दो दिन साथ में लीजिए, बहुत इफेक्टिव रिजल्ट है। हाँ, यदि आपको वहाँ पे मैंने जैसे बताया खून आ रहा है पेशाब में, तो कभी-कभी वो स्टोन आपकी किडनी में पथरी होने का भी संकेत है। और यदि आपको बहुत ही ज़्यादा साथ में बुखार वगैरह है, दूसरे सिम्टम एसोसिएट कर रहे हैं, तो फिर आप यूरिन टेस्ट कीजिए, उसमें कितना इन्फेक्शन है वो जानिए, फिर आप वहाँ पे एंटीबायोटिक भी ले सकते हैं। यदि ये छाछ सोडा से ठीक नहीं हुआ तो अगला स्टेप आएगा एंटीबायोटिक। और यदि साथ में वजाइनल डिस्चार्ज है, आपको uti बार बार हो रहा है, साथ में आपको वजाइनल इन्फेक्शन बार बार हो रहा है, कितनी भी treatment करते ख़त्म नहीं हो रहा है, तो साथ में हस्बैंड की treatment करना ज़रूरी है। हस्बैंड वाइफ दोनों की treatment साथ में करेंगे तो वहाँ से जल्दी से ठीक हो जाएगा। दूसरा, यदि आप वहाँ पे वजाइनल इन्फेक्शन, urine infection को ध्यान नहीं देते हैं तो इन्फेक्शन ऊपर तक जाके किडनी में पहुँच सकता है, वजाइनल इन्फेक्शन ऊपर जाके यूट्रस में, फेलोपियन ट्यूब में जाके ट्यूब भी बंद कर सकता है। तो इन्फेक्शन की प्रॉपर treatment करना ज़रूरी है। वीडियो अच्छा लगे तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा, क्योंकि अभी ये समर चालू हुआ है तो उसमें वहाँ पे बार बार यूरिन में जलन वगैरह की दिक्कत रहेगी। तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही अच्छे से फ़ायदा करती है। यदि आपको प्रेगनेंसी रुकने में किसी भी तरह की दिक्कत आ रही है, हस्बैंड वाइफ में किसी की भी प्रॉब्लम हो, चाहे आपको अभी हॉर्मोन्स पे रखा हो या सर्जरी या आई ओ आई, आई वी एफ कुछ बोला हो, तो होम्योपैथिक मेडिसिन से वो बहुत अच्छे से ठीक हो जाता है। तो होम्योपैथिक मेडिसिन आप साथ में ले सकते हैं। तो उसके लिए आप हमारी टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट बुक कराना चाहे तो करा सकते हैं, या हॉस्पिटल विजिट करना चाहे तो हम आनंद में गुजरात में आप हॉस्पिटल विजिट भी कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए बस इतना ही, फिर जल्दी मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी, बाय।